Hello Dosto, आज की इस video के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूं ayushman card के अंदर आप अपने mobile number को किस तरह से ऐड कर सकते हो, किस तरह से उसको आप यहां पर लिंक कर सकते हो। अगर आपके ayushman card के अंदर आपका mobile number ऐड नहीं है तो उसको किस तरीके से ऐड करना है, आज की इस video के अंदर आप यही जानेंगे। अगर आप ये चीज़ करना चाहते हो तो आपको इस video के अंदर जो तरीके बताए जाएंगे उनको आपको फॉलो करना होगा। उसके बाद में आपका जो नंबर होगा वो आपके ayushman card से लिंक हो जाएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid S S YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी वीडियो का अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। काफी पर्सन ये चाहते हैं कि हमारा जो नंबर है, mobile number हमारे ayushman card से लिंक हो जाए, लेकिन उनको पता नहीं है कि किस तरीके से उसको करना है या फिर जो है उसको यहाँ पर करवाना है। पहले क्या होता था कि रेडो ई के वाई सी जो है हम यहाँ पर खुद कर लिया करते थे, वो ऑन थी। हम यहाँ पर जो है ना वेबसाइट पर जा करके खुद रेडो ई के वाई सी करके उसमें कुछ भी चेंजेस कर लिया करते थे, लेकिन अभी रेडो ई के वाई सी को बंद कर दिया गया है। अभी इसको जो है हम खुद नहीं कर सकते। तो अब बात यहाँ पर आती है कि रेडो ई के वाई सी बंद है लेकिन हमें अपने नंबर को ऐड करना है, तो उसको किस तरीके से ऐड करना होगा। दोस्तों, जहाँ हमारा घर होता है, जहाँ भी हम रहते हैं, जैसे कि गाँव में है, शहर में है, तो हमारे आसपास जो होते हैं वो लोकवाणी केंद्र, जनसेवा केंद्र, सी एस सी सेंटर जो होते हैं, वहाँ पर उस ऑफिस में हमें जाना होगा। वहाँ पर उनके पास में ऑपरेटर I D होती है, जिसमें जो है उनको इस चीज़ को करने के लिए जो है ना अथॉरिटी है कि उनके पास में जैसे I D है तो रेडो ई के वाई सी करके वो आपके ayushman card के अंदर कुछ भी करेक्शन कर सकते हैं। जैसे कि आप कुछ और भी उसमें करेक्शन करा सकते हो, या फिर जैसे कि हमने बताया कि mobile number को किस तरीके से ऐड करना है, तो वो चीज़ भी आप वहीं पर जा करके करा सकते हो। तो आपको ये चेक करना है आपके घर के आसपास हमारे यहाँ पर सी एस सी सेंटर कहाँ पर है, जनसेवा केंद्र, सी एस सी सेंटर और ये लोकवाणी केंद्र, तीनों जो ना एक ही ऑफिस होते हैं। आप उन पर जाइए, वहां पर जाने के बाद में आप अपनी प्रॉब्लम उनको बता सकते हो कि भाई हमें अपने ayushman card के अंदर ये चीज़ करानी है। उनके पास में ऑपरेटर I D होती है, उसके जरिए जो है वो आपके ayushman card के अंदर आपका नंबर जो है ऐड कर देंगे। बस आपको कुछ नहीं करना है, सी एस सी सेंटर जाना है और अपना mobile number वहां पर जाकर के लिंक करवा लेना है। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको पसंद आई तो उसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।